अलूंहें दोस्तों। आच से काँगी बौत ही पयारी सी मेस्तियी नजक्वी सब्सक्राइब अधरICA रोगा आ है कלא जादा वीडियो कपन पर फंददर करो तर्श गर्रीले का अम इस तरह सरे प्छॉर्ड मेयरे और मेरे इसी तरह से साधा साधा बना लिए और उदर से हम जैन सुरू करेंगे यह देखें पूरी रूह हमने कम्प्लीट करी अब इदर से देखें एक फिंदे को मिस तरह सीधा बनेगे अपनी साधा दागा कर लिया इस फिंदे को उतार लेंगे अब इस फिंदे पर इस तरह से हम जाली बनाते हुए सीधा बन लेंगे फिर अपनी साधा दागा करेंगे एक फिंदे को उतार लेंगे फिर से देखें ने सीधा फिंदा भिल लिया फिर अपनी साइड दागा एक फिंदे को उतारा है इस वाले फिंदे को सीधा बनाएगे यह देखें इस तरह से गुमा के दागा इसको उतारें इधर साइड से हम बुन देंगे इस वाले फिंदे को तारेंगे इस वाले फिंदे को दो फिंदे हैं जो हमने उदर से दो किये हैं तो उनको दो को एक कर देंगे एक हम सिंगल फिंदे को तारेंगे और दो फिंदे का एक फिंदा करेंगे अब दागा अपनी साइट करके हर फिंदे पर हम जाली बनाएंगे एक फिंदे को उतार लेंगे और दूसरे फिंदे पर हम जाली बनाएंगे अब देखें यहां पर उसी तरह से इस वाले फिंदे को उतारा इस पर हमने दो फिंदे का एक किया और यहां पर जाली बनाएंगे फिर अपनी साइट दागा, एक बार और देख लें, ताकि आप अच्छे से समझ सकें, यह देखें, इस वाले फिंदेख उमने बुल लिया, अपनी साइट दागा कर लिया, सिंगल फिंदे को उमने सिलिप कर लिया, यहां दो फिंदे का एक फिंदा कर लिया, जो हम अंटा लगाते हैं, यह देखें, इस तरह से अंटा लग जाता है, सीधा बनाते हैं, इसको उतार लिया, यह इसी तरह से हम पट्टी बनाएंगे, लंबी-लंबी सी पट्टियां हम ब उब पड़ने लगी है इसीतर से मैं बना लेती हूं कि मन अब इनको लिच चलाले बूडिय हां इस तरह से औरे को इस तरह से देगे इस तरह से यह तरह से इस तरह से हम सिल्ख देंगे यहां पे हम नोट लगा देंगे इस तरह से तो यह पक्ती नोट हो जाए यहां से दागी को हम पटकर देंगे आपने इसको बनाना को अब ढूं साथ एक यह दोनोंbaby tik की सैठ परकेंगे यह दोनों इस तरह सर देज्ट को अब देखे इसको हम इस तरह करेंगे और इस तरह से आव इसको इस तरह से एस तरह से लिपरें चोटि हम बना लेते हैं कि इसी तरह से बनती जाएगी यह बहुत ईजी तरीक से मैं बता रही हूं और यह देखे इस तरहें है कि इसी तरह से पूरी बना लेते हैं मैं आपको आंगे साओ única कि यह रहे हैं। और इन बालों दागों को हम कट कर देंगे इस तरह से मैं फिंदे उठाती जाओंगी यह देखो इस तरह से जहां पर एक और उठाओंगी फिर इस से उठाओंगी और इंज वाली कलर से इसी तरह से हमें फिंदे उठाने हैं इस तरह से इसमें से खाएंगी ग्रीन है तो ग्रीन वाले कलर है उसमें से भी फिंदे इसी तरह से उठाओंगी देखें इस तरह से उठा लेती हूं फिर मैं आपको बताती हूं कि कितने फिंदे मैंने उठाओंगी इसमें से तो देखें इस तरह से मैं मुनाईय स्टाट करूंगी यह उल्टी साइड है तो हम उल्टा उल्टा पूरा बनाएंगे पूरी रूह हम इसी तरह से निकाल लेते हैं फिर देखाओंगे इस तरह से हमें उल्टा उल्टा बनाना है सारे फिंदे इसी तरह से उल्टी सलाई हमारी उल्टी ही जाएगी तो मैं निकाल लेती हूं फिर आंगी का पता है तो सुरू के देखें चार फिंदे हम उल्टे रखेंगे इस तरह से यहां पर देखें एक दो तीन चार पांच फिंदे सीधे फिर चार फिंदे उल्टे तीन चार फिर पांच फिंदे सीधे एक दो तीन चार पांच फिर चार फिर फिंदे उल्टे एक दो तीन चार अब पांच फिंदे सीधे एक दो तीन चार पांच फिंदे उल्टे एक दो तीन चार अब पांच फिंदे सीधे एक दो तीन चार तीन, चार, पांच, फिर चार फिंदे उल्टे, इसी तरह से पूरी रो को हमें बनाना है, चार फिंदे उल्टे बनाएंगे, तो पांच फिंदे हमें सीधे बनाने हैं, पूरी रो को इसी तरह से हम कम्प्लीट कर लेते हैं, फिर दिखा, दो सलैन की डिजाइन है ये, अब उ पूरा बनाएंगे उल्टी रो हमारी उल्टी ही जाएगी इस तर इस तर पूरी में बना लेती हूं पर डिजाइन को आपको दो सलाई मैंने कम लिए आप देखें डिजाइने स्टार्ट तो जो उल्टे हैं वह हम उल्टे ही रखेंगे चार फिंदे हमने एक सीदह बिल लिया दो सीदे बिल लिया अब दो के बाद तीसरा वला फिंदा है एक दो तो हमें दो के यह नीचे से इस तरह से ढालना है और डबल हम बनाएंगे इस तरह से अब इनको हम बुल लेंगे जो तीन फिंदे बचे हुए हैं उनको हम बुल लेंगे अब फिर से हमें वहीं से सलाई को डालना है और दो बार हम इस तरह से करेंगे अंटा लगा के इसको बुल लेंगे अब जो चार फिंदे उल्टे हैं फिर से हम एक दो के नीचे समने इस तरह इस सलाई को डाला और दो अंटे लगा के इस सलाई को निकाल लिया अब तीन फिंदे बिल लेंगे फिर से हमें वहीं से सलाई को टालना है इस तरह से और एक फिंदे को हम बना लेंगे इस तरह से अंटा लगा के हम बनाएंगे तो ये फिंदे हमें लूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी चार फिंदे फिर से हम सीधे बना लेंगे इस तरह से दो फिंदे सीधे तो तीसरे फिंदे पे हमें ये बढ़ाना है तर तीन बुल लेंगे फिर से वहीं को हमने सलाई से डाला इस तरह से इस तरह से कर लेंगे चार फिंदे उल्टे तो उल्टे रखेंगे रूरी रूर इसी तरह से कंप्लीट करना है दो फिंदे बिनेंगे पर दिजाइन डालेंगे कि पर नीकल गय और इस तरह से बाड़ा नहीं को इस तरह से इस तरह से यहां पे तो निकाल लेती हूँ ये पूरी रोओ कंप्लीट कर लेती हूँ घर मैं आपको आंगी का बतर पहें चेसे तरह से इसरे से वह उताल के कि इसमें लेगार बाकि फिंदे इसी तरह से बुने जाएंगे यह देखें अंट लगा हुआ फिंदा उताल दिया बाकी फिंदे इसी तरह से सारे फिंदे इसी तरह से बुनेंगे यह बहुत सरल तरीके से डिजाइन बता रही हूँ मैं आपको यह देखें इस तरह से पूरी रोवा में इसी तरह से करेंगे जो हमारा फिंदा बढ़ाया हुआ है उसको मैं सिलिप कर लूँगी बाकी फिंदे इसी तरह से बुन लूँगी सारे बिल लेती हूं फिर मैं डिजाइन को बताती हूं चार फिंदे यहां पर उल्टे है तो मुटी बनाएंगे बैक साइड दागा करेंगे और यह देखें दो फिंदे हम यह अंदर की साइड पर लाएंगे इस तरह से और इस वाले फिंदे को इस तरह से हम कर लेंगे और इस वाले फिंदे के साथ में इस तरह से दुन इसी तरह से बनाना यह डेखे इस तरह से यह डिजाइण पढ़ती जाएगे अब उटी है तो मुल्टी बना लेंगे और यह दो फिइदे हम अंदर की साइट पिलाएगे पीछे की साइट से उसको अम आगी की तरब से इस तरह से कर लें चिश्व यह पांच फिंदे सीधे हैं तो हम चीधे बना लेंगे इस तरह से यह विजयन आंगी की सेट पड़ती है उल्टे है तो उल्टे फिंदे चलेंगे एग बार और देख ले इस तरह से हमने यह पीछे की साइट से 2 फिंदे कर लिए और इसको मैं इस तरह से और इसके साथ मैं एक फिंदे के साथ मैं इसको बिन दोंगे यह देखे हमने चार बिन लिए एक बचा हुआ है इसके साथ में इसी तरह से पूरी रो को हम कंप्लीट करेंगे ओधर से तो उल्टे उल्टा बनेगा इसी तरह से बना लेती हूं फिर मैं आंगे की डिजाइन बना दो तो यह तीसरे वाले फिंदे पर देखें एक दो तीन तो यहां से फिर से हमने शलाई पू डाला यह देखें वह अंटर लगाते हुए इस तरह से निकाल लिया, अब ये तीन फिंदे इस तरह से बिन लेंगे, फिर से देखें, वहीं से हम सलाई को डालेंगे, और इस पे अंटा लगाके इसको बोल लेंगे, इस तरह से, तो इसी तरह से ये डिजाइन आंगे की सैट पर बढ़ती जाएगी, तो मैं बना लेती हूँ, फिर म इस तरह से, इसी तरह से मैं बना लीती हूँ, पर दिखाओ, ये देखो, मैंने इसको बना लिया है, ये कम्प्लीट हो गया है, आप उपर की सैट पर देखें, हम किस तरह से, डिजाइन बाला इतना बनाया, अब हम बनाएंगे, ये, यहाँ पर 2-5 एक करेंगी, सारे फिन्दे उल्टी सैट से 2-5, ये, इस तरह से, करते हुए फूरी रो को हम कंप्लीट करेंगे तो कर लेती हुँ फिर मैं आपको दिखा तो इसी तरह से फूरी रो मैं कंप्लीट कर लेती हूँ फर मैं आगी आपको बताएं आप जितने भी फिंदे बचे हुए हैं अद्जी में सुई में इस तर से डाल दूदी हूँ और इस रागे में फिस तरह से डाल लिया ए बन्ने अब इस वाले दागे को में खेंच लागे इस तरह से हमने खींच लिया और इसको हम डबली रहने देंगे अब इसको हम उल्टा कर देंगे इसमें देखें जरास अभी नहीं है इसमें छेट बचा हुआ है इस तरह से खींचते हुए इसको शिल देंगे यहां से लेके यहां तक हमें शिलना है तो मैं शिल लेती हूँ यह देखो यहां से लेके यहां तक मैंने शिल दिया है अब इसको देखें इस तरह से हम सीधा करें के ये देखें केप बनिके रुल एथी कमप्लीट हो गए यह मैं ने खुल सैज बनाया है आप इस तरह को लोटी लगाना बता हूँ अम इस तरह से मौती टांकेंगे और अद्याओ ty pay और अब आपको मैं बसे खाना..to glacis maintain ग्रीन और बाइट मैंने लगाई हुए हैं इस मौतिक ले लिया इस तरह से पीछे पिर से कर दिया अब एक हम पत्ती को छोड़ देंगे यह देखें हम सुई डाल लाई हूँ इस वारी पत्ती को हम छोड़ देंगे इसमें हम सुई को डाले है इसी तरह से यह टांक यह कि देहां हम ठाटी घ्री को किनिका लिए एक हमने निकाली तो इक हमने और यह ग्रीन कीनिका अब यह देखें पॉम-पॉम हम उपर की साइट पे इस तरह से टाख देंगे, यह देखें, इस तरह से, पॉम-पॉम लगके तयार हो गया, यह देखें, मैंने बना लिया है, इसको सिल लिया है, तूरा ही है, कम्प्लीट हो चुका है, यह देखें, इसकी पिटिंग भी बहुत सुंदर आई हुई है, यह देखें, यह देखें, इस परेसे?